आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। चैप्टर हमारा चल रहा है 15, आज चैप्टर 15 का लास्ट लेक्चर है और लेक्चर नंबर हमारा 30। आज के लेक्चर में जो कंसेप्ट हमने डिस्कस करने हैं वो है छोटे-छोटे चार कंसेप्ट्स हैं। एक है कोरम ऑफ जनरल मीटिंग। जिस तरह डायरेक्टर्स की मीटिंग का हमने कोरम स्टडी किया था, उसी तरह जनरल मीटिंग का कोरम डिस्कस करेंगे हम। फिर जनरल मीटिंग डिक्लेयर्ड इनवैलिड, क्या जनरल मीटिंग की प्रोसीडिंग्स, उसकी कार्रवाई इनवैलिड डिक्लेयर की जा सकती है? जैसे आपको याद होगा हमने variation in share holder rights के बारे में पढ़ा था, उसको इनवैलिड डिक्लेयर किया जा सकता है। जैसे हमने, अ, डायरेक्टर्स के इलेक्शन के बारे में पढ़ा था, उनको इनवैलिड डिक्लेयर किया जा सकता है। उसी तरह जनरल मीटिंग की प्रोसीडिंग्स को भी इनवैलिड डिक्लेयर किया जा सकता है, इसके बारे में स्टडी करेंगे। फिर रेजोल्यूशन के बारे में स्टडी करेंगे। इसमें हम, अ, बहाने से टाइप्स ऑफ रेजोल्यूशन को एक दफ़ा फिर से रिवाइज करेंगे कि रेजोल्यूशन की टाइप्स कितनी हैं और उस रेजोल्यूशन के बारे में कुछ फर्दर रिक्वायरमेंट्स जो लॉ, अ, कहता है वो डिस्कस करेंगे। और फिर minutes of the general meeting, general meeting जितनी भी मीटिंग्स होती हैं इनके मिनट्स के हवाले से क्या रिक्वायरमेंट्स है, अ, कब मिनट्स प्रिपेयर करने हैं, कहाँ प्रिपेयर करने हैं, कितना अरसा संभाल के रखने हैं वगैरह वगैरह, ये सारी रिक्वायरमेंट्स हम इन लर्निंग ऑब्जेक्टिव में कवर करेंगे। तो टोटल चार लर्निंग ऑब्जेक्टिव हैं, लेकिन याद रखें ये लर्निंग ऑब्जेक्टिव छोटे-छोटे लर्निंग ऑब्जेक्टिव हैं और इनमें कोई कम्प्लेक्स इतनी चीज़ भी नहीं है, अ, जिसकी वजह से हम ये कहें कि, अ, ये इसके ऊपर दो लेक्चर्स होने चाहिए। ये एक लेक्चर में आसानी के साथ कंसेप्ट कंप्लीट हो जाएंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कोरम ऑफ जनरल मीटिंग। अच्छा, जहन में रखिएगा कोरम का वर्ड हमने प्रीवियस चैप्टर में भी कवर किया था। डायरेक्टर्स की मीटिंग का कोरम आपको याद होगा, उसमें हमने लिस्टेड कंपनी के केस में पढ़ा था कि कोरम है one third or four whichever is higher. उसी तरह जनरल मीटिंग का भी कोरम होता है कि जब जनरल मीटिंग होगी, मेंबर्स की मीटिंग, तो कितने मेंबर्स मौजूद होंगे तो मीटिंग की कार्रवाई शुरू होगी। याद रखिए अगर कोरम प्रेजेंट ना हो और मीटिंग को शुरू कर दिया जाए तो वो सारी की सारी मीटिंग इरेगुलर होती है, इनवैलिड उसे करार दे दिया जाता है। तो जनरल मीटिंग का कोरम क्या है? कोरम से मुराद मिनिमम नंबर जो प्रेजेंट होना जरूरी है, कम से कम इतने मेंबर्स, इतने या उससे ज्यादा होने चाहिए। लिस्टेड कंपनी के केस में कोरम है 10 मेंबर्स विद प्लस, प्लस का मतलब है साथ साथ ये भी हो, 10 मेंबर्स भी हो, साथ साथ उनके पास पावर्स हो 25% वोटिंग पावर, यानी यूं समझिए 25% शेयर्स होने चाहिए उनके पास। दोनों चीजें, अगर मेंबर्स तो 10 हैं, वोटिंग पावर 20% है, कोरम प्रेजेंट नहीं है, मीटिंग नहीं हो सकती। अगर वोटिंग पावर 30% है, मेंबर्स 8 है, मीटिंग नहीं हो सकती, कोरम प्रेजेंट नहीं है। तो जनरल मीटिंग के कोरम में याद रखें नंबर ऑफ मेंबर्स भी होना जरूरी है और वोटिंग पावर भी होना जरूरी है। और एक चीज और जहन में रखिए, ये जो 10 मेंबर्स हमने काउंट करने हैं ना, इसमें वो मेंबर्स होंगे जो फिजिकली मौजूद हैं, वो काउंट करने हैं, या प्रॉक्सी को काउंट नहीं करना, या ऐसे मेंबर्स जो कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से मौजूद है। आपको पता है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वाला भी हमने कंसेप्ट पढ़ा हुआ है कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है मीटिंग कराची में हो रही है लेकिन लाहौर में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से उसको अटेंड किया जा रहा है। और हमने एजीएम के नोटिस में ये कंसेप्ट स्टडी किया था कि मेंबर्स का राइट है कि किसी शहर में अगर टेन परसेंट से ज़्यादा मेंबर्स हैं तो वो कंपनी को कह सकते हैं कि आप इस शहर में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए से अरेंजमेंट करवाइए। तो जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए से लोग पार्टिसिपेट करेंगे उनको भी गिनना है, वो भी प्रेजेंट में ही आते हैं, लेकिन प्रॉक्सी को काउंट नहीं करना। ये टेन मेंबर्स गिनते हुए प्रॉक्सी को काउंट नहीं करेंगे। हाँ, ये 25% वोटिंग पावर को गिनते हुए प्रॉक्सी को काउंट करेंगे। ये फर्क जहन में रखिएगा कि प्रॉक्सी को हम 10 प्रेजेंट मेंबर्स में काउंट नहीं कर रहे, 25% वोटिंग पावर में काउंट कर रहे हैं। आर्टिकल्स अगर कहता है कि जी, आपको पता है हमने पढ़ा था आर्टिकल्स अगर चाहें तो कंपनीज एक्ट की रिक्वायरमेंट को ज्यादा स्ट्रिक्ट कर सकते हैं। तो आर्टिकल्स में अगर हायर नंबर ऑफ मेंबर बताया गया कि कोरम होंगे तो फिर कोरम की तादाद हायर होगी। जैसे फर्ज कीजिए अगर आर्टिकल्स में लिखा हुआ है कि 10 नहीं 15 मेंबर्स कोरम होंगे तो फिर इसका मतलब है कोरम की तादाद 15 होगी। लेकिन याद रखिए आर्टिकल्स ये नहीं कह सकते कि 5 मेंबर्स कोरम होंगे। 5 मेंबर का मतलब है आप कंपनीज एक्ट की रिक्वायरमेंट को रिलैक्स कर रहे हैं जिसकी इजाजत नहीं है। तो ये हमारा लिस्टेड कंपनी का कोरम हो गया। अनलिस्टेड कंपनी का कोरम क्या है? अनलिस्टेड कंपनी जिसका शेयर कैपिटल हो, क्योंकि लिस्टेड कंपनी तो हमेशा वही होगी ना जिसका शेयर कैपिटल, लिस्टेड कंपनी का तो शेयर कैपिटल लाजमी होगा ही। अनलिस्टेड कंपनी में अगर शेयर कैपिटल है तो कोरम होगा 2 members with 25% voting power. Rule यही है कि 2 मेंबर्स को काउंट करते हुए प्रॉक्सी को काउंट नहीं करना, वोटिंग पावर काउंट करते हुए प्रॉक्सी को काउंट करना है, ठीक है। और अगर कोई ऐसी कंपनी है unlisted company not having share capital, तो उसका कोरम क्या होगा? वो जो आर्टिकल्स बताएगा उस लिहाज से कोरम होगा, उसका कोरम ना ने डिस्कस नहीं किया। अच्छा, अगर मीटिंग शुरू हुई, मीटिंग का टाइम रखा गया था पीर को 10 बजे मीटिंग शुरू होगी और 30 मिनट गुजर गए मीटिंग शुरू होते हुए, कोरम प्रेजेंट नहीं था। ये कंसेप्ट, ये वाला जो कोरम वाला कंसेप्ट है ना, ये खास तौर पे केस स्टडी में यूज करेगा वो। मीटिंग शुरू हुए 30 मिनट गुजर गए, कोरम प्रेजेंट नहीं है, अब क्या करना है? याद रखें अगर मीटिंग शुरू हुई 10 बजे, कोरम प्रेजेंट नहीं है, अभी इंतजार करना है 10, 10 20, 10 25, 10 30, 10:30 तक, यानी 30 मिनट इंतजार करना है। अगर 30 मिनट में कोरम प्रेजेंट नहीं है तो अगर तो वो मीटिंग कॉल की थी मेंबर्स ने तो मीटिंग डिसॉल्व, डिसॉल्व का मतलब खत्म, खत्म शुद्ध, अब आगे मीटिंग नहीं होगी, मीटिंग खत्म। यानी अजीब बात है, मेंबर्स ने खुद मीटिंग कॉल की और खुद ही नहीं पहुंचे, तो लॉ कहता है मीटिंग खत्म। अगर मीटिंग डायरेक्टर्स ने कॉल की थी और कोरम पूरा नहीं हुआ, मीटिंग डिसॉल्व नहीं होगी, एडजॉर्न्ड होगी। एडजॉर्न्ड का मतलब है डिले, डिसॉल्व का मतलब कैंसल, एडजॉर्न का मतलब डिले। नेक्स्ट वीक तक पहुंच गई बात, मीटिंग एडजॉर्न की जाएगी नेक्स्ट वीक तक। अगर एडजॉर्न मीटिंग में भी कोरम प्रेजेंट नहीं होता फिर क्या होगा? फिर टू मेंबर, अगर दो मेंबर्स भी आ गए ना, वो भी कोरम समझ लिया जाएगा। यानी चाहे लिस्टेड कंपनी हो चाहे अनलिस्टेड हो, अगर डायरेक्टर्स ने मीटिंग कॉल की, उसमें प्रेजेंट नहीं है, कोरम पूरा नहीं हुआ, मीटिंग एडजॉर्न कर दी गई, एडजॉर्न मीटिंग में भी कोरम पूरा नहीं हुआ, तो याद रखिए उसमें दो लोग भी आ गए ना तो कोरम समझा जाएगा, वोटिंग पावर इरेलीवेंट हो जाएगी। ठीक है, इसमें वोटिंग पावर भी उन्होंने नहीं दी, चाहे उनके पास दो मेंबर्स के पास 2% शेयर क्यों ना हो, कोरम प्रेजेंट हो जाएगा। तो ये उस वक्त होगा अगर मीटिंग डायरेक्टर्स ने कॉल की है, याद रखें ये वाली बात डायरेक्टर्स की मीटिंग के लिए है, मेंबर्स की मीटिंग के लिए तो बात यहीं पे खत्म हो गई। ये जो दोनों पॉइंट्स हैं ये डायरेक्टर्स की मीटिंग के लिए। डायरेक्टर्स मीटिंग कॉल करे, कोरम प्रेजेंट नहीं है, एडजॉर्न, एडजॉर्न मीटिंग में कोरम प्रेजेंट नहीं है, तो दो मेंबर्स भी अगर मौजूद हैं कोरम बन जाएगा, अनलेस आर्टिकल्स प्रोवाइड अदरवाइज। यानी अगर आर्टिकल्स में लिखा हुआ है ना कि भाई नहीं एडजॉर्न मीटिंग में कोरम प्रेजेंट नहीं है तो मीटिंग फिर एडजॉर्न हो जाएगी, तो फिर आर्टिकल्स की बात मानी जाएगी। इस सिचुएशन में लॉ ने इजाजत दी है कि अगर आर्टिकल्स कहता है एडजॉर्न मीटिंग में कोरम प्रेजेंट नहीं है तो कुछ और कर लो, तो फिर उसकी बात मानी जाएगी। ये था हमारा concept quorum of general meeting का। अब अगला concept, general meeting declared invalid. General meeting invalid declare क्या हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। कैसे? अच्छा ये कंसर्न मैं नहीं आपको पढ़ा रहा, क्यों नहीं पढ़ा रहा भला? क्योंकि हम ऑलरेडी दो दफा पढ़ चुके हैं। आपको याद है, मुझे बताइए, क्या variation in share holders rights ये रेजोल्यूशन इनवैलिड हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। क्या प्रोसीजर है याद है? 10% वोटिंग पावर, रेजोल्यूशन के 30 दिन के अंदर अंदर पहुंचे कोर्ट के पास और प्रूव कर दें इरेगुलरिटी वगैरह। ये हमने पढ़ा था शेयर वाले टॉपिक में। फिर मैनेजमेंट वाले चैप्टर में स्टडी किया कि डायरेक्टर्स का इलेक्शन इनवैलिड करार दिया जा सकता है, तो वहां पे भी हमने स्टडी किया था, दिया जा सकता है। वो कैसे? अगर 10% वोटिंग पावर विद इन 30 डेज ऑफ इलेक्शन पहुंच जाए कोर्ट के पास और प्रूव कर दे इरेगुलरिटी, वही बात एग्जैक्टली उसी तरह जनरल मीटिंग भी या उसकी कोई प्रोसीडिंग्स, पूरी की पूरी जनरल मीटिंग या उसका कुछ हिस्सा, वो भी इनवैलिड डिक्लेयर किया जा सकता है।
क्या कंडीशन होंगी? सेम जो पहले वाली दूंगी, क्योंकि देखिए पूरे हमारे लॉ में कोर्ट तीन जगहों पे आता है। कोर्ट की पावर तीन हमने पढ़ी थी कि वो नल इनवैलिड करार दे सकता है variation share holders rights, invalid करार दे सकता है बोर्ड मीटिंग को, इनवैलिड करार दे सकता है जनरल मीटिंग को, इनवैलिड करार दे सकता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के इलेक्शन को। ये तीन, और इन तीनों में प्रोसीजर सेम है। 10% वोटिंग पावर वाले शेयर होल्डर्स 30 दिन के अंदर कोर्ट के पास जाएं, इरेगुलरिटी प्रूव कर दें। एग्जैक्टली वही कंसेप्ट यहां पे है। रिकॉल इसलिए करवा रहा हूं ताकि तीनों कंसेप्ट्स आपके सामने आ जाए, एक ही कंसेप्ट में तीनों याद हो जाए चीजें। कंडीशंस क्या होंगी जनरल मीटिंग को इनवैलिड डिक्लेयर करवाने के लिए? Members with at least 10% voting power, 10% voting power वाले मेंबर हो, किसको अप्लाई करें? कोर्ट को। कब? मीटिंग के 30 दिन के अंदर अंदर, 30 दिन के बाद नहीं, 30 दिन के बाद गए तो फिर गए, फिर इनवैलिड करार नहीं हो सकती मीटिंग। और प्रूव कर दे क्या कि कोई मटेरियल डिफेक्ट या इरेगुलरिटी थी मीटिंग में, मटेरियल डिफेक्ट या ओमिशन था नोटिस में। जैसे एक मेंबर कहते सर देखें मैं मेजोरिटी शेयर होल्डर था, मुझे नोटिस ही नहीं मिला मीटिंग का, नोटिस नहीं मिला तो मैं मीटिंग अटेंड नहीं कर सका, और जानबूझ के नोटिस नहीं भेजा उन्होंने। ये एक्सीडेंटल ओमिशन नहीं है, जानबूझ के नहीं भेजा। एक्सीडेंटल ओमिशन पे आपको पता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर जानबूझ के नोटिस ना भेजा हो तो फिर ये मटेरियल डिफेक्ट कहलाता है, मीटिंग इनवैलिड करार हो सकती है। या इरेगुलरिटी थी मीटिंग में, नोटिस सही भेजा, मीटिंग कंडक्ट करने में इरेगुलरिटी, वो क्या हो सकती है? कोरम प्रेजेंट नहीं था फिर भी मीटिंग शुरू कर दी, ये इरेगुलरिटी है। इस सिचुएशन में फिर या ये प्रूफ कर दिया जाए कि किसी और तरीके से मेंबर्स को प्रिवेंट किया गया कि अपने राइट्स यूज करें। जैसे मेंबर कोई वोट कास्ट करना चाह रहे थे, मेंबर मीटिंग में बोलना चाह रहे थे, ठीक है, और उनको इजाजत नहीं देगी। प्रोक्सी था, पोल में वोट कास्ट करना चाह रहा था, उसको इजाजत नहीं देगी। पोलिंग में तो वोट कास्ट करना प्रॉक्सी की का राइट है, वो कर सकता है, शो ऑफ हैंड में नहीं कर सकता, पोलिंग में कर सकता है। तो अगर मेंबर्स को उनके राइट्स को यूज करने से प्रिवेंट किया गया, रोका गया, तो इन सूरतों में कोर्ट आर्डर कर देगा कि जनरल मीटिंग दोबारा बुलाई जाए और सारी जो जनरल मीटिंग की प्रोसीडिंग्स होती, प्रोसीडिंग्स होंगी, उनको इनवैलिड करार दे दिया जाएगा। तो ये हमारा कंसेप्ट है जनरल मीटिंग डिक्लेयर्ड इनवैलिड। और याद रखें ये वैसा ही है जैसे वेरिएशन शेयर होल्डर राइट्स वाला था या डायरेक्टर्स के इलेक्शन को इनवैलिड करार देने वाला कंसेप्ट था।
तो ये लेक्चर के इस हिस्से में हमने कोरम ऑफ जनरल मीटिंग को भी डिस्कस कर लिया और जनरल मीटिंग डिक्लेयर्ड इनवैलिड। अब इसके बाद हम चलते हैं रेजोल्यूशन और मिनट्स ऑफ जनरल मीटिंग की तरफ। पॉज कीजिए जी। अब हम कंसेप्ट स्टडी करने जा रहे हैं रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन का मतलब आपको पता है डिसीजन। लीगली, अ, डिसीजन के लिए जो वर्ड यूज किया जाता है वो रेजोल्यूशन। जनरल मीटिंग में जो भी फैसले होते हैं यानी जो भी रेजोल्यूशन पास होती हैं वो दो तरह की हो सकती हैं, यानी या तो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन या स्पेशल रेजोल्यूशन। ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन ऐसी रेजोल्यूशन होती है, ऐसा डिसीजन होता है जो सिंपल मेजोरिटी से पास हुआ हो, ठीक है। Resolution pass by majority of members entitled to vote and present. इसमें प्रेजेंट को समझने की जरूरत है। इंटाइटल्ड टू वोट, जिनके इंटाइटलमेंट थी कि वो वोट करें, चलिए तो बात समझ में आती है ना कि जिनके वोटिंग राइट्स होंगे वही मीटिंग में आके वोट कास्ट करेंगे। प्रेजेंट वाला लफ्ज बहुत अहम है, इसको एक एग्जांपल से मैं आपके डिस्कस करता हूं। और स्पेशल रेजोल्यूशन में भी ये वर्ड मौजूद है, प्रेजेंट वाला, entitled to vote and present. Special resolution कौन सा फैसला है, कौन सा डिसीजन है? ऐसा डिसीजन जो कि पास किया गया हो 3/4 मेजोरिटी ऑफ मेंबर्स से। कंपेयर कीजिए, ये सिंपल मेजोरिटी है यानी 50% से ज्यादा, ये 3/4 मेजोरिटी है यानी 75% या उससे ज्यादा, ठीक है। और 21 दिन का नोटिस भी दिया गया हो। और स्पेशल रेजोल्यूशन को जब कभी आपने डिफाइन करना है तो ये 3/4 मेजोरिटी 21 डेज के साथ साथ ये बात जरूर लिखनी है कि 21 डेज का नोटिस है, लेकिन ये शॉर्टर नोटिस पे भी स्पेशल रेजोल्यूशन पास की जा सकती है अगर सारे मेंबर्स एग्री करें, सारे मेंबर्स एग्री करें। मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहा हूं इसमें ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन और स्पेशल रेजोल्यूशन दोनों में वर्ड प्रेजेंट के ऊपर। और एक चीज ध्यान में रखिएगा, लॉ ने स्पेसिफाई किया हुआ है कि ये वाले मैटर्स हैं, इनको पास करने के लिए मेंबर्स ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करेंगे, ये वाली वो चीजें हैं इनके लिए स्पेशल रेजोल्यूशन पास होगी। जैसे मैंने ऑर्डिनरी बिजनेस और स्पेशल बिजनेस जब कंसेप्ट बताया था तो आपको बताया था कि ऑर्डिनरी बिजनेस को पास करने के लिए ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन रिक्वायर्ड होती है नॉर्मली, और स्पेशल बिजनेस को पास करने के लिए स्पेशल रेजोल्यूशन रिक्वायर्ड होती है। ठीक है? तो स्पेशल रेजोल्यूशन जब कभी आपने डिफाइन करना है 3/4 की बात भी लिखनी है, 21 डेज की भी, और ये शॉर्टर वाली बात लाजमी लिखनी है। अक्सर स्टूडेंट ये वाली चीज भूल जाते हैं एग्जाम में लिखना और इजी मार्क्स लूज कर देते हैं। अच्छा, मैं आपको कह रहा था कि मैंने प्रेजेंट के ऊपर आपका फोकस करवाना है। फर्ज कीजिए ये हमारी एक कंपनी है, उसमें टोटल मेंबर्स हैं 100, हमने मीटिंग कॉल की, उस मीटिंग में जो प्रेजेंट थे, जो मेंबर्स आए वो थे 80। अब इस पे स्पेशल रेजोल्यूशन पास करनी है। स्पेशल, इसमें स्पेशल रेजोल्यूशन के लिए इस 80 में से 70 ने कहा यस और 10 ने कहा नो। क्या स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो गई? अगर आप टोटल मेंबर्स को सामने रख के डिसीजन करें ना तो 3/4 मेजोरिटी बनती है 75। तो यस किया है 70 लोगों ने, तो स्पेशल रेजोल्यूशन पास नहीं हुई अगर टोटल को सामने रखें। अगर प्रेजेंट को सामने रखें, प्रेजेंट मेंबर्स को, तो 80 थे, 80 का 3/4 कितना होगा? 80 का 3/4 होगा 60। 60 से ज्यादा लोगों ने अप्रूव कर दिया, स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो गई। क्वेश्चन ये है कि क्या मैंने स्पेशल रेजोल्यूशन में जो काउंटिंग करनी है टोटल मेंबर्स के लिहाज से करनी है या प्रेजेंट के लिहाज से? इसका जवाब डेफिनेशन में मौजूद है कि मेजोरिटी ऑफ those members जो प्रेजेंट है, 3/4 मेजोरिटी ऑफ those members जो प्रेजेंट है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस केस में स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो गई। हालांकि ये 3/4 टोटल का नहीं बनते लेकिन प्रेजेंट का बनते हैं। इसलिए लॉ ने ये कहा कि इस सिचुएशन में स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो गई, वरना तो हो सकता है कि टोटल, अ, 75 हो सकता है कभी पूरे ही ना हो, क्योंकि बहुत से शेयर होल्डर ऐसे होते हैं जो दूर दराज के इलाकों में रहते हैं और वो मीटिंग होती है तो वो आना पसंद नहीं करते, वो कहते हैं हम नहीं आ सकते। तो लॉ ने प्रेजेंट को कहा है कि प्रेजेंट होने चाहिए, जो उनका हमने देखना सिंपल मेजोरिटी या 3/4 मेजोरिटी। ये ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन स्पेशल रेजोल्यूशन में ये चीज नोट कीजिए। और आपको एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट और बता दूं। अच्छा, फर्ज कीजिए, पहले इसको मैं थोड़ा दोबारा आपकी एक्सरसाइज करवाना चाहता हूं। फर्ज कीजिए टोटल थे 100, प्रेजेंट हुए 80, इन 80 में से 45 ने कहा रेजोल्यूशन पास कर दो, 35 ने कहा नहीं करने।
ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन तो मेजोरिटी ऑफ मेंबर से होगी ना। मेजोरिटी किसका? 100 के लिहाज से देखे कि प्रेजेंट के लिहाज से? 100 के लिहाज से देखे तो कोई भी रेजोल्यूशन पास नहीं हुई, ना ये ना ये, ना वो पास हुई ना रिजेक्ट हुई, कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन याद रखें, हमने जो डिसीजन करना होता है, डेफिनेशन बताती है प्रेजेंट मेंबर्स को सामने रखना है 80 को। तो 80 के लिहाज से मेजोरिटी मेंबर्स पूरे हो गए, ये रेजोल्यूशन पास हो गई, ये ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास हो गई। अच्छा, अब इस कंसेप्ट को कंपेयर कीजिए वेरिएशन इन शेयर होल्डर्स के साथ। अब क्या था variation in share holder rights में एक थी कि स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो, वो हो गई, मैंने आपको बता दिया। एक और बात भी थी, 3/4 ऑफ अफेक्टेड क्लास भी अप्रूवल दे। वहां पे याद रखिए, जाके दोबारा देख लीजिए, आपने शायद इससे पहले नोट नहीं किया होगा, वहां पे 3/4 ऑफ अफेक्टेड क्लास का लफ्ज था, प्रेजेंट का लफ्ज नहीं था। इसका मतलब है जब अफेक्टेड क्लास की 3/4 को काउंट करना है ना, तो वो टोटल क्लास का 3/4 होना चाहिए। जैसे अफेक्टेड क्लास के 100 मेंबर्स हैं, उनमें से 60 मेंबर आए। अब 60 के 60 अगर ये कह देना कि हमें मंजूर है, हमारे राइट्स वेरी कर दो, वेरिएशन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वो 60 3/4 ऑफ अफेक्टेड क्लास नहीं बनते। जो अफेक्टेड क्लास वाली प्रोविजन थी, variation in share holder rights वाली प्रोविजन थी, अफेक्टेड क्लास वाली प्रोविजन थी, उसमें 3/4 टोटल की बेस पे लेंगे। लेकिन ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन या स्पेशल रेजोल्यूशन जब पास करनी है तो इसमें जो मेजोरिटी हम लेंगे, काउंट करेंगे, फॉर एग्जांपल 3/4, वो प्रेजेंट की बेस पे लेंगे, क्योंकि डेफिनेशन में उसने कहा है कि वो मेजोरिटी उन मेंबर्स की जो प्रेजेंट है, 3/4 मेजोरिटी उन मेंबर्स की जो प्रेजेंट है। ये फर्क जहन में रखिएगा। Ordinary resolution special resolution pass करनी है तो आपने प्रेजेंट का कैलकुलेट करना है, मेजोरिटी बनती है, 3/4 बनती है कि नहीं। लेकिन जब 3/4 ऑफ अफेक्टेड क्लास कैलकुलेट करना है तो टोटल नंबर को सामने रखना है कि टोटल नंबर का 3/4 ने अप्रूवल दी कि नहीं दी। ठीक है, ये जहन में रखेगा। हाँ, एक चीज और, अभी दूसरा कंसेप्ट लिंक करवा रहा हूं। प्रेजेंट का 80 लेना, लेकिन प्रेजेंट कम से कम उतने होने चाहिए जितना कोरम है। ऐसे ना हो कि टोटल 100 है और प्रेजेंट है 8, 80 नहीं 8 है, लिस्टेड कंपनी है, तो कोरम प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि लिस्टेड कंपनी के कोरम में 10 मेंबर्स होने चाहिए कम से कम 25% वोटिंग पावर के साथ। अब इसमें 8 के 8 भी यस कर देना, फिर भी स्पेशल रेजोल्यूशन पास नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? काउंट बेशक प्रेजेंट का करना है, लेकिन वो प्रेजेंट मिनिमम कोरम तो पूरा कर रहे हो ना। अगर कोरम पूरा हो रहा है तो प्रेजेंट का 3/4 या मेजोरिटी के हिसाब से रेजोल्यूशन पास हो जाएगी, लेकिन कोरम अगर पूरा नहीं है तो मीटिंग ही स्टार्ट नहीं होती, मीटिंग ही स्टार्ट नहीं होती।
तो उम्मीद है कि ये कंसेप्ट आपको समझ आ गया होगा। मैंने समझाने की कोशिश क्या की, प्रेजेंट, ये जो रेजोल्यूशन पास करने के लिए काउंटिंग करनी है, ये प्रेजेंट मेंबर की काउंटिंग करनी है, और अफेक्टेड क्लास जब कैलकुलेट करनी है वो टोटल की काउंटिंग करनी है, और इनमें कोरम कम से कम पूरा होना चाहिए, क्योंकि कोरम पूरा हुए बगैर मीटिंग ही शुरू नहीं होती। अच्छा, रेजोल्यूशन तो हमें पता चल गया। क्या रेजोल्यूशन एक दफा पास हो जाए किसी को फाइल करनी होती है रेगुलेटरी अथॉरिटीज को? ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन है, फाइल नहीं करनी किसी को। स्पेशल रेजोल्यूशन है तो फाइल करने, क्योंकि नॉर्मली स्पेशल रेजोल्यूशन नॉर्मली, हमेशा नहीं लेकिन नॉर्मली मेमोरेंडम या आर्टिकल्स को अल्टर कर रही होती है। स्पेशल रेजोल्यूशन की वजह से मेमोरेंडम या आर्टिकल्स में अल्टरेशन हो रही होती है। तो चूंकि मेमोरेंडम और आर्टिकल्स रजिस्ट्रार के पास जमा होते हैं, इसीलिए रूल क्या है कि जब कभी कोई भी स्पेशल रेजोल्यूशन पास करे, आपने रजिस्ट्रार को फाइल करनी है स्पेशल रेजोल्यूशन की कॉपी। कब? 15 दिन के अंदर अंदर, जिस दिन स्पेशल रेजोल्यूशन पास हुई उसके 15 दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रार को फाइल करनी है। और इसको ऑथेंटिकेट कौन करेगा कि ये जेन्युइन स्पेशल रेजोल्यूशन है जो पास हुई है। ऐसा नहीं कि पास कोई और हुई हो, रजिस्ट्रार को कोई और जमा करवा दी। इसके लिए जो रजिस्ट्रार को स्पेशल रेजोल्यूशन सबमिट करवानी है उसको ऑथेंटिकेट होना भी जरूरी है। ऑथेंटिकेट किसने करना है? ये डायरेक्टर्स या जो कंपनी सेक्रेटरी है वो ऑथेंटिकेट करेगा, ताकि बाद में अगर साबित होता है कि दो नंबर ही हो गई, सबमिट कोई, अ, रेजोल्यूशन कोई और पास करवाई थी, रजिस्ट्रार को कोई और सबमिट करवाई, तो जिसने ऑथेंटिकेट की होगी ना उसको फिर फांसी पे लटका सके कि भाई क्यों तुमने धोखा देने की कोशिश की, या जो भी लाने सजा दी हुई है पेनल्टी वगैरह वो इम्पोज कर सके। तो स्पेशल रेजोल्यूशन का ऑथेंटिकेट होना भी जरूरी है। और स्पेशल रेजोल्यूशन पास होने के बाद जो भी मेमोरेंडम और आर्टिकल्स की कॉपी इशू होगी उस कॉपी के साथ ही स्पेशल रेजोल्यूशन का अटैच होना जरूरी है, ताकि पता चल जाए यूजर्स को, अ, अ, ये, अ, शेयर होल्डर्स को कि ओरिजिनल आर्टिकल्स में ये ये अल्टरेशन हो चुकी है, ओरिजिनल मेमोरेंडम में ये ये अल्टरेशन हो चुकी है। रेजोल्यूशन मीटिंग में ही पास होगी या सर्कुलेशन के थ्रू भी हो सकते हैं। ये अहम कंसेप्ट आई आपने एक दो दफा केस स्टडी में कंसेप्ट पूछा हुआ है कि एक रेजोल्यूशन है वो, अ, ज-, जल्दी पास करनी है और इतना टाइम नहीं है मीटिंग कंडक्ट करवाई जा सके, किसी वजह से मीटिंग कंडक्ट नहीं हो सकती, लेकिन मेंबर्स की रेजोल्यूशन पास करवानी है, क्या हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। और ये कंसेप्ट भी मैं आपको नहीं समझा रहा। क्यों नहीं समझा रहा? क्या इस वजह से कि मुझे आता ही नहीं है? नहीं भाई, इस वजह से नहीं है। वो तो बहुत से ऐसे कंसेप्ट है जो मुझे नहीं आते, लेकिन हम समझा समझू देते होते हैं। ये वजह ये नहीं है। वजह क्या है? वजह ये है कि हम इससे पहले पढ़ चुके हैं इसको। कहां पढ़ा था?
डायरेक्टर्स वाले हैं, शाबाश। तो जरा बताइए, रिकॉल करें, डायरेक्टर्स की मीटिंग में रेजोल्यूशन, डायरेक्टर्स की मीटिंग में भी फैसले होते हैं, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि कोई रेजोल्यूशन डायरेक्टर ने पास करनी है लेकिन मीटिंग अभी प्लान नहीं है, मीटिंग के बगैर डायरेक्टर्स की रेजोल्यूशन पास हो सकती है? हो सकती है। कैसे? Through circulation. उनको, उन्हें को कोरोना वायरस है, मीटिंग नहीं हो सकती, पाबंदी है, क्या करें, घर बैठे रहो, फिर रेजोल्यूशन कैसे पास होगी? हम आपको लेटर लिखते हैं, सारे डायरेक्टर्स को लेटर जाएगा, वो अपना अपना रिटर्न फॉर्म में अप्रूवल लिख के वापस भेज दें, और उसके बाद फिर फैसला कर लिया जाएगा कि कितने डायरेक्टर ने यस कहा है, कितने ने नो कहा है। जिन्होंने जवाब नहीं दिया उनको इग्नोर कर देंगे, लेकिन जिसने भी जवाब देना है ना, हर एक का जवाब रिटर्न फॉर्म में आना जरूरी है। ये पढ़ा था ना कि, अ, अ, कंसेंट रिटर्न फॉर्म में सेंड करेंगे सारे डायरेक्टर्स, जिस जिसने करनी है, और एक दफा कंसेंट दे दी वो रिवोक नहीं हो सकती। ये सारी रेगुलेशंस याद है आपको, रेजोल्यूशन थ्रू सर्कुलेशन की, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वाले में पढ़ा था हमने, डायरेक्टर्स वाले चैप्टर में। एग्जैक्टली वही रूल्स मेंबर्स की मीटिंग, मेंबर्स रेजोल्यूशन के भी है। क्या मेंबर्स की रेजोल्यूशन मीटिंग के अलावा किसी और तरीके से पास हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। कैसे हो सकती है? रेजोल्यूशन सर्कुलेशन के जरिए से। लेकिन ये चीज में रखिएगा, दो एडिशनल पॉइंट है। क्या? सर्कुलेशन के जरिए से सिर्फ स्पेशल बिजनेस की रेजोल्यूशन पास होगी, ऑर्डिनरी बिजनेस की नहीं। ऑर्डिनरी बिजनेस की तो आपको पता है एजीएम में होती है, वो मीटिंग होना लाजमी है। ऑर्डिनरी बिजनेस जब कभी डिसाइड होगा, प्रूफ होगा, एजीएम में होगा। स्पेशल बिजनेस के केस में इमरजेंसी सिचुएशन है, सर्कुलेशन के थ्रू पास कर सकते हैं रेजोल्यूशन। और ये किन कंपनीज को इजाजत है? प्राइवेट कंपनी या ऐसी पब्लिक कंपनी जो अनलिस्टेड है, 50 तक मेंबर हो, 50 से ज्यादा ना हो। लिस्टेड कंपनीज का मतलब है रेजोल्यूशन थ्रू सर्कुलेशन नहीं पास कर सकती। ऐसी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी जिसके मेंबर्स की तादाद 50 से ज्यादा है, वो भी रेजोल्यूशन थ्रू सर्कुलेशन पास नहीं कर सकते। बाकी की कंपनीज जो पब्लिक अनलिस्टेड है या प्राइवेट है, वो रेजोल्यूशन थ्रू सर्कुलेशन पास कर सकती हैं। किन बिजनेस के लिए? ऑर्डिनरी के लिए, स्पेशल के, दोनों के लिए? सिर्फ स्पेशल के लिए। रूल्स क्या होंगे? वही जो डायरेक्टर्स वाले थे, sir, directors resolution through circulation के रूल्स थे। वो कौन से थे? वो तो भूल गए हमें। वो कौन से थे? वो रूल्स थे, पहला क्या रूल था कि सेंड की जाएगी रिटर्न फॉर्म में, सारे डायरेक्टर जवाब देंगे रिटर्न फॉर्म में, एक दफा कंसेंट दे दी उसको विड्रॉ नहीं किया जा सकता। इस, इस, इसको किस, इस रेजोल्यूशन को किस मीटिंग के मिनट्स में अटैच किया जाएगा?
मीटिंग तो हुई ही नहीं, लेकिन आपको पता है रेजोल्यूशन का रिकॉर्ड रखा जाता है ना, किस मीटिंग के साथ? पिछली मीटिंग के साथ जोड़ा जाएगा, अगली मीटिंग के साथ? अगली मीटिंग के साथ। इसका मतलब है कंसेप्ट थोड़ा थोड़ा याद है आपको, तो वही चीजें मैच करके देख लीजिएगा। इधर रखें सर्कुलेशन डायरेक्टर्स वाली, इधर रखें सर्कुलेशन मेंबर्स वाली, पॉइंट मैच करके देख लें, सेम पॉइंट होंगे, रूल, रूल सेम है। हाँ ये वाला फर्क होगा, ये मैंने आपको बता दिया मेंबर्स वाला। क्लियर हुई कुछ बात? तो बताइए, क्या एक प्राइवेट कंपनी के मेंबर्स सर्कुलेशन के जरिए से ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं? नहीं कर सकते। प्राइवेट कंपनी के मेंबर्स हैं, सर्कुलेशन के जरिए से ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? हाँ, क्योंकि स्पेशल बिजनेस के लिए कर सकते हैं, और स्पेशल बिजनेस के लिए स्पेशल रेजोल्यूशन रिक्वायर्ड होती है। चले गुड, अब आगे चलते हैं। आखिरी कंसेप्ट हमारा इस चैप्टर का। मैं जितनी भी मीटिंग हुई, उस मीटिंग में जितनी भी रेजोल्यूशन पास हुई, या मीटिंग के अलावा भी जो रेजोल्यूशन पास हुई सर्कुलेशन से, इन सब का कोई रिकॉर्ड रखा जाना चाहिए? सिर्फ रेजोल्यूशन का रिकॉर्ड रखा जाना चाहिए कि पूरी मीटिंग का? मीटिंग का। मीटिंग की जो समरी प्रिपेयर होती है, आपको पता है मीटिंग की समरी होती है प्रिपेयर, जैसे हो सकता है मीटिंग में आपको पता है बाज़ औक़ात लड़ाई झगड़े भी होते हैं, तो वो लड़ाई, वो एक बंदा बात नहीं मान रहा होता, दूसरा कहता है यस, ये कहता है नो कहता है, तो ऐसी जो भी होता है। लेकिन मिनट्स में सारी की सारी चीजें लिखी जाएंगी या सिर्फ जो डिसीजन वगैरह मेन बातें हैं वो लिखी जाएंगी? मेन बातें, लड़ाई झगड़े तो नहीं होंगे, यानी समरी लिखी जाएगी मिनट्स में। रेजोल्यूशन का भी रिकॉर्ड मेंटेन करना है, क्यों? ताकि सनद रहे और बवक्त जरूरत काम आवे। कल कला को पता चले कि कहेंगे जी रेजोल्यूशन पास ही नहीं हुई थी, कहेंगे ये लो ये मिनट पड़े, डिस्कस हुआ ना इधर, पास हुई। याद रखें मीटिंग में क्या कार्रवाई हुई है इसकी कोई वीडियो फिल्म नहीं बन रही होती, फिर कैसे साबित होता है मीटिंग की क्या कार्रवाई हुई है? उसके मिनट्स से, मिनट्स में जो कुछ लिखा जाएगा, ठीक है। इसीलिए कंपनी के जितनी भी मीटिंग्स हुई है उनके मिनट्स का रिकॉर्ड रखना जरूरी है। जितनी भी रेजोल्यूशन हुई है पास उनका भी रिकॉर्ड रखना जरूरी है ताकि बाद में रेफर किया जा सके, ठीक है। इसको ऑथेंटिकेट कौन करेगा? कौन कहेगा हाँ ये मिनट्स बिल्कुल वैसे ही बने हैं जैसी एक्चुअली मीटिंग हुई है, ये नहीं मीटिंग में कुछ और कार्रवाई हुई है, मिनट्स में कुछ और लिखी गई है, ऐसे तो नहीं होना चाहिए ना। तो किसी ना किसी रिस्पॉन्सिबल बंदे को ऑथेंटिकेट करना चाहिए, हाँ मैं ये मिनट सारे पढ़े हैं, ये वैसे ही हैं जैसे मीटिंग में कार्रवाई हुई थी, ना कोई चीज कम है ना कोई चीज ज्यादा है। ऑथेंटिकेट कौन करेगा? Chairman of the meeting. किस मीटिंग का चेयरमैन?
आज 20 तारीख को मीटिंग हुई, इस मीटिंग का चेयरमैन या कि 6 महीने साल के बाद जो मीटिंग हुई उस मीटिंग का चेयरमैन, याद रखे चेयरमैन सेम मीटिंग का भी हो सकता है, नेक्स्ट मीटिंग का चेयरमैन भी हो सकता है, ठीक है। ऑथेंटिकेट चेयरमैन ही करेगा हमेशा, वो चेयरमैन इस मीटिंग का भी और अगली मीटिंग में कोई और अगर चेयरमैन है, क्योंकि नॉर्मली होता क्या है, 20 तारीख को जो मीटिंग हुई ना 20 जनवरी को, उसके मिनट्स 20 तारीख को ही नहीं बन जाते, उसके मिनट्स बनने में कोई हो सकता है 2 3 4 हफ्ते लग जाएं, इससे ज्यादा टाइम भी लग, लग सकता है। तो उस दरमियान में अगर पुराना चेयरमैन जो है किसी वजह से छोड़ गया, नया चेयरमैन आ गया, तो अब जो मिनट्स बनेंगे 4 हफ्ते बाद, क्या वो पुराने चेयरमैन के पास जाएंगे? वो कहेंगे मैं तो कंपनी छोड़ चुका हूं, मेरा ताल्लुक नहीं है। तो इस सूरत में जो नेक्स्ट मीटिंग का चेयरमैन होगा, जो नेक्स्ट चेयरमैन होगा, वो अप्रूव करेगा, वो ऑथेंटिकेट करेगा मिनट्स को, ऑथेंटिकेट चेयरमैन नहीं करना। प्रिजर्व, क्या मिनट्स ऑफ the meeting को संभाल के रखना चाहिए? बिल्कुल रखना चाहिए। कितने अरसे तक? फिजिकल फॉर्म में 20 साल तक, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में परमानेंटली। ये मैंने आपको फर्क बताया हुआ है। जैसे आप अगर आई कैप जाके पैसे दे के किताब लेके आते हैं लॉ की, तो ये फिजिकल फॉर्म में। अगर आप आई कैप की वेबसाइट पे जाके लॉगिन पे जाके उधर से पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं, ये कौन सी फॉर्म है? Electronic form. Physical form में चीज़ों को संभाल के रखना मुश्किल होता है, मौसम की वजह से ख़राब हो जाते हैं, बाज़ औक़ात पढ़ते पढ़ते चाय का कप ऊपर रखा वो दायरा बन गया, इस तरह के मसले मसाइल आपको पता है, जितना इस्तेमाल करें किताब को उसकी हालत ख़राब होती जाती है। तो इस तरह minutes of the meeting physical form में मैनेज करना मुश्किल होता है, वक्त गुजरने के साथ साथ उनकी कंडीशन, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, वो साल साल तक, अब पचास सौ हजार साल तक भी उसको मेंटेन कर सकते हैं। तो फिजिकल फॉर्म में 20 साल तक आपने रिकॉर्ड को मेंटेन रखना है जो मीटिंग्स का होगा, और इलेक्ट्रॉनिकली ता क्यामत। और कंपनी के लिए क्यामत कब होती है? ठीक है, हम, हम, हम इंसानों के लिए मरे तो क्या, हमारे लिए तो क्यामत उसी वक्त आ गई ना जिस दिन मरे, एक्चुअली चाहे जब मर्जी आए। कंपनी के लिए परमानेंटली से क्या मुराद होता है? एक्चुअली ता क्यामत नहीं, कंपनी की क्यामत कब आ जाती है? जब कंपनी वाइंड अप होती है। तो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में परमानेंटली मेंटेन करने, परमानेंटली का मतलब क्या है? जब तक कंपनी वाइंड अप नहीं होती तब तक उसने रिकॉर्ड मेंटेन करना है। और फिजिकल फॉर्म में 20 इयर्स, इलेक्ट्रॉनिकली परमानेंट। और जब मैं रखेगा एमसीक्यूज में घुमाएगा कि बताओ जरा फिजिकल फॉर्म में जो मीटिंग्स के मिनट्स से मेंटेन करने होते हैं कितने अरसे तक करने होते हैं? 5 साल, 10 साल, 20 साल या परमानेंटली? तो आप सेलेक्ट करेंगे परमानेंटली। हालांकि फिजिकली 20 साल है, permanent, electronically permanent record maintain करना। तो ये प्रिजर्व करने का मतलब है कितना अरसा संभाल के रखना है। कहां संभाल के रखना है? रजिस्टर्ड ऑफिस में।
क्या मिनट्स ऑफ द मीटिंग की copies, minutes of the meeting की कॉपीज किसी को सेंड करनी है? यस, करनी है। किसको सेंड करनी है? डिपेंड करता है मिनट किसकी मीटिंग के हैं। अगर डायरेक्टर्स की मीटिंग के मिनट्स हैं, डायरेक्टर्स की मीटिंग के मिनट्स हैं, उसकी मीटिंग हुई, 20 डायरेक्टर थे, 15 आए, 5 नहीं आए, मीटिंग के मिनट्स जब तैयार होंगे तो 20 के 20 डायरेक्टर्स को उनके घरों में सेंड कर दिए जाएंगे। मिनट्स प्रिपेयर करके उनकी एक कॉपी सेंड की जाएगी हर डायरेक्टर को उसके घर within 14 days of meeting. Meeting होने के 14 दिन के अंदर अंदर, चाहे डायरेक्टर डिमांड करे चाहे ना करे, चाहे डायरेक्टर फोटोकॉपी के पैसे ना दे, जब भी कोई बोर्ड मीटिंग होगी उसके मिनट्स हर डायरेक्टर को सेंड करने हैं मीटिंग के 14 दिन के अंदर अंदर। और अगर जनरल मीटिंग है, इसके मिनट्स बना के अपने पास रख लेने हैं, किसी को सेंड नहीं करने जब तक वो मांगे ना। ये फर्क है। बोर्ड मीटिंग के मिनट्स बगैर मांगे सेंड कर दिए थे, जनरल मीटिंग के मिनट्स जब तक कोई मांगे ना उसको नहीं देना। दो ऑप्शंस होती हैं। मीटिंग्स बताइए वाला, जनरल मीटिंग के मिनट्स कहां मेंटेन किए होते हैं? रजिस्टर्ड ऑफिस में। कोई मेंबर आके कहे सॉरी सर मैं जनरल मीटिंग को अटेंड नहीं कर सका था, मैंने देखना अंदर क्या फैसले हुए हैं, मुझे मिनट्स तो दिखाइए। तो याद रखिए लॉ कहता है कि मीन-, अ, कम, अ, मीटिंग होने के बाद 7 दिन का टाइम होता है, 7 दिन का मिनट्स बनाने के लिए। अगर मीटिंग हुई है 25 तारीख को और 28 तारीख को वो बंदा आ गया मुझे मिनट्स दिखाए, उसको एक लगा के भगा देंगे, उसे कहेंगे भाई 7 दिन तो गुजरने दो, 7 दिन बाद आना, अभी तो हमने मिनट्स ही नहीं बनाए। मीटिंग होने के 7 दिन के बाद अगर कोई मेंबर आया और कहने का सर मैंने मिनट्स देखने हैं, तो हम उससे पूछेंगे भैया आपने सिर्फ मीटिंग के मिनट्स इंस्पेक्ट करने हैं कि इनकी फोटोकॉपी भी चाहिए? इंस्पेक्ट करना और है फोटोकॉपी करना और। आप कॉलेज की लाइब्रेरी में जाते हैं तो एक ऑप्शन ये होती है किताब खोली उसको पढ़ के देखा क्या कंसेप्ट लिखा हुआ है, ये भी कर सकते हैं। दूसरी एक और सूरत भी होती है, क्या अगर आप फोटोकॉपी करवाना चाहें फोटोकॉपी भी करवा सकते हैं, साथ ही लाइब-, नॉ-, नॉर्मली लाइब्रेरी के साथ फोटोकॉपियर भी होता है, लेकिन घर नहीं लेके जा सकते। अब कॉलेज की बुक शायद घर ले जाने की इजाजत हो, मिनट्स ऑफ द मीटिंग घर ले जाने की इजाजत नहीं होती, कॉपी लेके जा सकते हैं सिर्फ। तो जनरल मीटिंग के केस में मेंबर मिनट्स को इंस्पेक्ट भी कर सकता है, उसकी कॉपी भी ले सकता है, इंस्पेक्ट कर सकता है तो विदाउट चार्ज उससे कोई पैसे नहीं लेने।
और रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा देनी है, उसे कहना सर जी ये हमारा रूम है, इधर बैठ के मिनट्स आप पढ़ लें, लेकिन रिस्ट्रिक्शन ना, क्या रिस्ट्रिक्शन क्या लगा सकते हैं, खाने पीने की चीज़ साथ ना लेके आइएगा, ये मिनट्स ऑफ द मीटिंग है, ये आपके नोट्स नहीं है जो घर बनाते हैं सब्जेक्ट पास करने के लिए कि उसी के ऊपर चॉकलेट रखी है, उसी के ऊपर मूंगफली रखी है, उसी के ऊपर आपने चाय कॉफ़ी बिस्किट हर चीज़, ऐसे नहीं। रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं। और ये भी रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं कि एक दिन में 2 घंटे के लिए सिर्फ इजाज़त होगी इंस्पेक्शन की, ठीक है, 2 घंटे से ज्यादा अब फिर अगले दिन आए, तो ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है इस वक्त। अच्छा, अगर वो कहे अच्छा मेंबर कहे अच्छा मुझे तो फोटोकॉपी दे दो, मैं घर तसल्ली से जैसे चाहूँ वैसे पढ़ो, हम कहेंगे ठीक है फोटोकॉपी दे देते हैं, लेकिन फोटोकॉपी इतनी जल्दी नहीं होगी, उसमें कुछ टाइम लग सकता है, इसलिए आप ऐसा कीजिए फोटोकॉपी का खर्चा पानी हमें दें और 7 दिन के अंदर अंदर हम आपको फोटोकॉपी दे देंगे। अभी फौरी तौर पे लाजमी नहीं है कि फौरी तौर पे हो, अगर फौरी तौर पे अरेंज कर सकते हुए तो कंपनी फौरी तौर पे अरेंज कर देती है, वरना लास्ट 7 दिन का टाइम देता है कि मेंबर से पैसे लेके, ठीक है, ऑन पेमेंट ऑफ फी 7 दिन के अंदर अंदर उसे कॉपी प्रोवाइड कर दी जाए। तो ये है हमारा मिनट्स ऑफ द मीटिंग का कंसेप्ट। अच्छा, जहन में रखिएगा ये जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव की हेडिंग है इसमें रेजोल्यूशन भी है और मिनट्स ऑफ द मीटिंग भी है, लेकिन ये ज्यादातर learning objective minutes of the meeting से रिलेट करता है, ठीक है। इसके कुछ कंसेप्ट ऐसे हैं जो कि रेजोल्यूशन के लिए है वो लिखा हुआ है, जो जो कंसेप्ट रेजोल्यूशन के लिए भी है उसमें रेजोल्यूशन भी साथ लिखा हुआ है, वरना ज्यादातर जैसे प्रिजर्वेशन का कंसेप्ट जो है प्रिजर्व करना है, रेजोल्यूशन को भी प्रिजर्व करते हैं, मिनट्स ऑफ द मीटिंग को भी प्रिजर्व करते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो सेंडिंग कॉपीज वाला कंसेप्ट है ये मिनट्स ऑफ द मीटिंग के लिए। तो ये है हमारा रेजोल्यूशन का टॉपिक, और इसके साथ ही हमारा आज का जो लेक्चर्स है, लेक्चर है ये भी कंप्लीट होता है। इसमें हमने याद रखिए 4 कंसेप्ट्स सीखे हैं। कोरम ऑफ जनरल मीटिंग क्या होगा, किस सिचुएशन में जनरल मीटिंग को इनवैलिड डिक्लेयर किया जा सकता है, रेजोल्यूशन की टाइप्स और उसकी फाइलिंग वगैरह के बारे में, और minutes of the general meeting के बारे में स्टडी किया कि, अ, मेंटेन करने की, ऑथेंटिकेशन वगैरह की, सेंड करने की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। इसके साथ हमारा, अ, लेक्चर भी आ, और चैप्टर भी कंप्लीट होता है। आपने इसके पास्ट पेपर के, आज के लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स के पास्ट पेपर के क्वेश्चन जरूर अटेम्प्ट करना है और साथ में एमसीक्यूज को भी हमें करना है आपने अटेम्प्ट, ठीक है। एमसीक्यूज भी आ, आपको पता है कि हम हर चैप्टर का जो आखिरी लेक्चर होता है उसमें एमसीक्यूज को अटेम्प्ट करते हैं, क्योंकि एमसीक्यूज हर चैप्टर से रिलेट, हर लर्निंग ऑब्जेक्टिव से रिलेट हो सकते हैं, उसमें कुछ प्रीवियस और कुछ लेटेस्ट, तो इसलिए हम एट द एंड जब पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लेते हैं तब एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करते हैं। तो एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस कीजिएगा। आज का लेक्चर यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़।